Welcome to my channel. शुरू करते हैं आज का वीडियो। आज के वीडियो में हम पढ़ेंगे पोयम जिसका नाम है Next Please. ये लिखी गई है Philip Larkin के द्वारा, जिनका जन्म हुआ था। इन्होंने एक इंग्लिश पोइट, नॉवलिस्ट और लाइब्रेरियन के रूप में अपना योगदान दिया है। Next Please जो पोयम है वो एक ब्लीक रिफ्लेक्शन है, मतलब एक क्लियर इमेज है हमारी लाइफ और इनएविटेबिलिटी ऑफ डेथ, मतलब मृत्यु की अनिवार्यता पर। 9 अगस्त 1922 यूनाइटेड किंगडम में और इनकी डेथ हुई थी 2 दिसंबर 1985 यूनाइटेड किंगडम में। इस पोएम में हमें देखने को मिलेगा कि कैसे जो लोग हैं वो अपने फ्यूचर का बेसब्री से इंतजार करते हैं, वो फ्यूचर जो कभी नहीं आने वाला है, और इसके चलते वो अपना प्रेजेंट भी वेस्ट कर देते हैं। ये जो पोएम है वो इनक्रेडिबली डिप्रेसिंग पोएम है, मतलब अविश्वसनीय रूप से निराशाजनक कविता है, और ये इफेक्टिवली प्रभावी रूप से समराइजेस बोध कराती है सेंस ऑफ अर्जेंसी का, मतलब तात्कालिकता या फिर जल्दीबाजी का। पोएम का जो टाइटल है Next Please, वो सजेस्ट करता है एक टोन को जिसमें इम्पेशेंस, अधैर्य है और डिमांड है आने वाले फ्यूचर की। हम हमेशा जानने को ईगर या उत्सुक रहते हैं कि अगले पल या फ्यूचर में हमारे साथ क्या होने वाला है, और इसके चलते हम एक बैड हैबिट एक्सपेक्ट और होप को डेवलप कर लेते हैं। ये बिल्कुल उसी तरीके से है जैसे किसी काउंटर पे कोई व्यक्ति बैठा हुआ है, वो लोगों को दवाइयाँ दे रहा है, एक व्यक्ति को फ्री करता है, उसके बाद बोलता है Next Please. उसी तरीके से हम लोगों के साथ होता है, हमारी एक विश पूरी हो जाती है तो हम क्या कहते हैं Next Please, मतलब हम दूसरी विश के लिए डिमांड करने लगते हैं। पोएम की जो रियल थीम है वो है डेथ, क्योंकि जो डेथ है वो हमारे डिसइल्यूजनमेंट मतलब विश्वास को तोड़ देती है, हमारे भ्रम को तोड़ देती है, जो कि हम एक्सपीरियंस करते हैं तब जब हमें डिसअपॉइंटमेंट मिलती है। जबकि हमने क्या सोच रखा था, हमारी विशेष डिजायर्स जो हैं वो पूरी हो जाएंगी। हम सोचते हैं कि हमारे साथ कुछ अच्छा होने वाला है, लेकिन धीरे धीरे सब कुछ समय के साथ फीका पड़ने लगता है। जो हमारी आशाएं वो धरी की धरी रह जाती हैं और केवल एक ही एक्सपेक्टेशन है जो कि हम तक आकर रुकती है, वो है डेथ। इसीलिए इस पोएम की रियल थीम डेथ है। अब शुरू करते हैं पोएम का analysis line by line. Always too eager for the future we pick up bad habits of expectancy. यहाँ पॉइंट बताना चाह रहा है कि हम लोग जो हैं वो हमेशा ईगर रहते हैं, उत्सुक रहते हैं जानने के लिए कि अगली चीज़ क्या होने वाली है हमारे फ्यूचर में, आखिर हमारे फ्यूचर में क्या होने वाला है। और इसके चलते हम एक गंदी आदत या बैड हैबिट को विकसित कर लेते हैं, वो है एक्सपेक्टेंसी। और एक्सपेक्टेंसी या फिर डिज़ायर या आशा कैसी होती है, वो हमारी होती है हमेशा पॉजिटिव, कि हमारे साथ हमेशा फ्यूचर में कुछ अच्छा ही होगा। माना हमारी एक डिज़ायर पूरी हो गई तो हम विश करते हैं कि अगली डिज़ायर तुरंत पूरी हो जाए। Something is always approaching every day till then we say.
तो हमने एक बैड हैबिट तो डेवलप कर ली है होप की कि हमेशा कुछ अच्छा होगा, लेकिन हम भूल जाते हैं समथिंग इज़ अप्रोचिंग, कि कोई चीज़ है जो हम लोगों की तरफ लगातार आगे बढ़ रही है। वो क्या है? वो है डेथ, जो कि कंटिन्यू हमारी तरफ बढ़ती जा रही है। लेकिन हम लोगों ने क्या आदत डेवलप कर रखी है कि हमारे साथ भविष्य में अच्छा होगा या फिर बेकार होगा उसे हमें कोई मतलब नहीं है। हम हमेशा एक्सपेक्ट क्या करते रहते हैं कि जो कुछ होगा वो अच्छा होगा। Watching from a bluff the tiny clear sparkling armada of promises draw near, how slow they are and how much time they waste refusing to make haste. तो पोइट का कहना है कि इस तरीके से हम उन लोगों में से हैं जो कि ब्लफ, पहाड़ की ऊंची चोटी पर खड़े होकर अपनी ओर स्पार्कलिंग चमकते हुए आर्मडा, आर्मडा बोला गया है जहाज के बेड़ों को, उनको आते हुए देखते हैं। और ये सिर्फ जहाज नहीं है, ये प्रोमिसेस हैं, ब्राइट थिंग्स हैं जो कि फ्यूचर में हमारे साथ होने वाली हैं। यहाँ पर पोइट ने हमारी होप्स या आशाओं को शिप्स के रूप में माना है। और हम लोग क्या सोचते हैं, ये शिप की जो स्पीड है वो कितनी स्लो है, क्योंकि हम लोगों ने क्या है बहुत सारी एक्सपेक्टेंसी, बहुत सी बड़ी बड़ी ख्वाहिशें अपने मन में रखी हुई हैं। और जब वो जहाज़ धीरे धीरे पास आ रहे हैं तो हमको वो टाइम बहुत लंबा लग रहा है। हम क्या सोच रहे हैं कि कितना सारा टाइम ये वेस्ट कर रहे हैं और हमारा जो वेट करना है वो तो बहुत मुश्किल है, हमारा टाइम बहुत धीरे धीरे कट रहा है। लेकिन ये जो शिप्स हैं रिफ्यूजिंग टू मेक हेस्ट, मतलब इनको बिल्कुल भी जल्दी नहीं है। Yet still they leave us holding wretched stalks of disappointment. और इतना वेट करने के बाद भी हम लोगों को क्या मिलता है, हम लोगों के हाथ क्या लगती है, डिसअपॉइंटमेंट या निराशा। और हम लोगों को रैचेड मतलब मनहूस या दुखी, स्टॉक्स का मतलब है तना या ठूंठ के रूप में छोड़ दिया जाता है। इसका मतलब है जैसे कि कोई हरा भरा पेड़ है और उसको जब हम काट देते हैं तो उसका तना या ठूंठ रह जाता है, तो उसकी जो कंडीशन होती है उस तने या उस ठूंठ की तरह ही हमारी हालत हो चुकी है। Though nothing balks each big approach. और इस सिचुएशन में हमारे साथ क्या हुआ है, हमने अप्रोच या फिर हमारी डिज़ायर्स तो बहुत बड़ी बड़ी थी, एक्सपेक्टेशन थी, लेकिन उसके कंपैरिजन में हमको क्या मिला, कुछ भी नहीं, ओनली डिसअपॉइंटमेंट। अगर नॉर्मल एग्जाम्पल लें तो हम कह सकते हैं कि जैसा कि प्रेजेंट में हो रहा है, हमने कोई एग्ज़ाम दे दिया, हमारा रिजल्ट भी आ गया, लेकिन हमको अब भी जॉब नहीं मिल रही, मतलब क्या मिला आखिरकार, ओनली डिसअपॉइंटमेंट। हमने मेहनत भी की, वेट भी किया, लेकिन हमें एट लास्ट क्या मिला, disappointment. Leaning with brass work prinked each rope distinct. और इसका एग्जाम्पल देते हुए पोइट ने समझाया है ये बिल्कुल वैसे ही है कि लीनिंग मतलब झुकाव आ गया हो, ब्रास वर्क प्रिंक्ड का मतलब होता है पीतल का काम, ब्रास वर्क जो है वो ठीक से ना हो पाया हो, और जो ईच रोप है जो पॉइंट्स हैं वो अच्छे से जुड़ ना पाए हों और एक दूसरे से डिस्टिंक्ट अलग हो गए हों। तो इस तरीके से पोइट सेम चीज़ समझाना चाहता है कि जब ये ब्रास वर्क शुरू किया होगा तो कितनी मेहनत के साथ, उम्मीदों के साथ किया होगा, लेकिन एट लास्ट डिसअपॉइंटमेंट या निराशा हमारे हाथ लगती है। Flagged and the figurehead with golden tits arcing our way it never anchors. तो हम लोग तो बहुत सारी उम्मीद लगा लेते हैं कि ऐसा हो जाएगा या वैसा हो जाएगा, ये चीज़ आकर हमारे पास रुक जाएगी, लेकिन होता क्या है, ये जो शिप है या डिज़ायर है, हम तो उनका वेट करते हैं और इंतज़ार करते हैं, पर ये फ्लैग्ड उत्साह के साथ फिगर हेड विट मतलब एक लीडर के रूप में या नेता के रूप में अपने बुद्धि को रखते हैं और गोल्डन टिट्स जो कि एक बर्ड है उसके रूप में अपना पाथ खुद क्रिएट करते हैं और कभी भी एंकर मतलब रुकते नहीं है या फिर किसी का सपोर्ट नहीं लेते हैं। No sooner present that it turns to past right to the last. तो इसका मतलब ये है कि हमने अभी तक कोई काम अचीव नहीं किया है या फिर कोई अचीवमेंट नहीं है जो कि प्रेजेंट से पास्ट में बदल जाए। हम लोगों के सामने सारा वक्त निकल गया लेकिन हम कुछ भी अचीव नहीं कर पाए। We think each one will heave to and unload all good into our lives. हम लोग क्या सोचते हैं, ये जो शिप्स आएगी डिज़ायर के रूप में, ये हमारे लाइफ में हीव और अनलोड, मतलब हीव का होता है एक बार में किसी भारी चीज़ को ऊपर उठाना और अनलोड का मतलब होता है उतारना। मतलब ये जो शिप है हमारे जीवन में उम्मीदों के रूप में आएगा जिसमें हमारी ढेर सारी डिजायर्स फिल होंगी। इस तरीके से जो कुछ भी अच्छी चीज़ है ये हमारी लाइफ में भर देगा। All we are owed for waiting so devoutly and so long but we are wrong. तो इस तरीके से हम सभी इन उम्मीदों के लिए ओव्ड आभारी होते हैं, फॉर वेटिंग इंतज़ार करते हैं, डेवोटली श्रद्धा के साथ, विश्वास के साथ, उत्सुकता के साथ, लेकिन आखिरकार या एट लास्ट हम लोग गलत होते हैं क्योंकि हम लोग जितना ईगर होकर या उत्सुक होकर जिन चीज़ों का इंतज़ार कर रहे थे वो हमको नहीं मिलती है और हम गलत साबित होते हैं। Only one ship is seeking us, केवल एक शिप है जो कि हमें सीक करते हुए, खोजते हुए आ रहा है। ए ब्लैक सेल्ड अनफैमिलियर, तो ये जो शिप है वो क्या है, डेथ है जो कि हमें खोजते हुए आ रही है, सीक करते हुए आ रही है, जिसके बारे में हम नहीं जानते, पता नहीं करना चाहते, अनफैमिलियर रहते हैं। Showing at her back a huge and birdless silence in her walk no waters breed or break. Poet ने यहाँ पर डेथ की एक इमेज शो की है जहाँ पर उसे बोला गया है ह्यूज एंड बर्डलेस साइलेंस, मतलब जो डेथ है वो विशाल और क्रूर मौन को लेकर आती है। पोइट बोलते हैं जहाँ डेथ होती है वहाँ कोई मूवमेंट नहीं होता, नो वाटर्स ब्रीड और ब्रेक, मतलब डेथ रूपी जो शिप है वो हर किसी के पास आकर रुकने वाला है और उसका जो सिलेक्शन है वो बिल्कुल निष्पक्ष है, वो किसी का फेवर नहीं करता कि अमीर है तो उसके पास आएगी या फिर जो गरीब है उसको छोड़ देगी, ऐसा कुछ भी नहीं है। उसका जो सिलेक्शन है वो फेयरली है। तो इस तरीके से पोइट के अकॉर्डिंग हमें लाइफ में ज़्यादा उम्मीद या फिर हमेशा हमारे साथ अच्छा होगा इस तरीके का थॉट नहीं रखना चाहिए। इस तरीके से इस पोएम में हमें Philip Larkin को जो उनको ऑल लाइफ डेथ का फियर रहा था वो हमें क्लियरली दिखाई देता है। तो ये थी पोएम की summary. Thanks for watching my video.